वार के बारे में जानेंगे आज, जिसमें हम ये जानेंगे कि प्रतेक वार में कौन सा कार्य विशेश किया जाता है, साथी साथ उनकी संगया कौन-कौन सी है पाद सेशं पित सेशं संध्या सेशं तथाई वच्च शूनो मुत्र समंतोयम पित्वा चंद्रायनम चरे प्रेदर्शकों नमस्कार कल हमारी बात चेद नप्षत्रों के वर्ग पे हुई थी, और आज हम नप्षत्रों से थोड़ा नीचे उदरते हैं और वारों पे आते हैं सब्ताह के साथो वार और उनकी संगया के बारे में आज जानेंगे और उसको कैसे साधना है ये जानेंगे प्रतेक वार हमारे लिए शुभासुभ नहीं होता है और प्रतेक वार अशुभ भी नहीं होता है न तो हमारे पक्ष में निरनाय देता है और न हमारे भी पक्ष में निरनाय ले जाता है तो ये अगर हम जान लेते हैं कि कौन से वार में कौन से काम करने से शफलता मिलती है य उसकी संग्या कौन सी है ये जानेंगे और फल वी से इसके बारे में जानेंगे प्रियदर्सुको उपर जो मैंने मंतर बोला है उसके बारे में थोड़ी सी बता देता हूं देखिए जब भी कभी हम कोई जल पीते हैं कोई भी माली जहां अगर एक लोटे में या गलास में या फिर संध्या कर रहे हैं, तो इन सभी क्रियाओं के बाद अगर जल सेश बच जाता है, जैसे मैंने कहा कि पीने के बाद जल थोड़ा सा बच जाता है, पैर धोने के बाद थोड़ा सा जल सेश बच जाता है, या फिर संध्या पूजन करने के बाद थोड़ा सा जल सेश हो जाता है और फिर उसका उपभोग कर लेने पर व्यक्ति तभी शुद्ध होता है जब वो वापस चंद्रायन नामक कठिन वरत करे तो याद रखिएगा कि कभी भी जब आप जल पी रहे हों जल से पैर्ध हो रहे हों संध्या करने के उपरांत अगर जल बच जाता है उस जल का फिर इस्तमालना करे वो जल कुट्टे के नूत्र के समान हो जाता है और फिर हमें चंद्रायन वरत करना पड़ता है जो की सबसे कठिन वरत माना जाता है आगे बढ़ते हैं और अपने विशय पे आते हैं आज मैने आपको बताना है वार के संग्या के बारे में निश्चित रूप से अगर हम कहें तो हम नक्षत्रों पे ध्यान एक बार हमारा कम बार जाता है या फिर ना के बराबर जाता है जो बहुत उस तरह के जो लोग हैं जो पंचांग आदी पे बहुत ज़्यादा भरोसा करते हैं या फिर किसी खास वर्ग विशेश से आते हैं वही नक्षत्रों को देख करके अपना दैनिक कारे साधते हैं या फिर कारे करने का वो जो है रूटीन तै करते हैं लेकिन चुकि मैंने पिछे देखा कि आप लोगों का दैनादिक जो क्रिया कर्म है वो बिल्कुल सही दिशा में और सटिक दिशा में जाए हमको कौन से बार में क्या कारे करना चाहिए ये हमारे लिए जानना अत्यंत आवश्यक हो जाता है और ये विशय बहुत महतोपूर्ण है क्योंकि आज कल जिस तरह से हम जी रहे हैं उ मैंने यहां लिखा है वार और उसके बाद सभाव लिखा है उसके बाद संग्या और उसके बाद फल पिशेष ध्यान दिजिएगा रभी वार जो जिसके अधिस्थाता भाववान भासकर सूर्य देव हैं वो उनका सभाव क्रूर माना जाता है मतलब वो सभावत अह क्रूर क्रूर संग्यक का मतलब यह जाता है कि यह जो वार है वो उस दिन उगरता ज्यादा रहेगी। आप अन्य दिनों के अपिक्षा जैसा यहां रवी वार है फिर मंगल वार है और उसके बाद सनी वार है। ये तीनों वार कुरूर संग्यक वार माने जाते हैं इस दिन आपको याद रखना होगा कि ये चुकि कुरूर संग्यक है इस दिन कुरुध जो है वो जादा आती है अन्य दिनों के पिट्छा इस वार में कोई भी कार अगर आप कर रहे हैं तो उसमें कुरूरता रहेगी या आपके स्वभाव में कुरूरता जल्दी आएगी तो थोड़ा बचके रहना होता है ये बहुत बेसिक चीजे हैं जो हमारा काम बिल्कुल आसान कर देती हैं अगर हम दीन को पहचान लेते हैं प्रत्यकवार को पहचान लेते हैं हमारा काम बिल्कुल सरल हो जाता है क्योंकि हमें पता होता है कि आज का बार कैसा है आज के अधिपती कैसे हैं उनका सुभाव कैसा है तो वेशिकली अगर देखें तो रवी बार जिसके अधिस्थाता सुर्य देव उनका सुभाव क्रूर होता है और सुर्य जो है वो क्रूर ग्रह माना जाता है उसके बाद इनक सब को बताऊंगा आपको बिल्कुल भी परिशानी होना है इस्थर शंग्यक मतलब यह है इसको आप एक उधारण के तरह समझे कि आप कोई भी कारे करेंगे स्थिर्ता से करेंगे स्थिर्द चुकि सुर्य जो है बहुत विसाल पिंड है तो स्थिर्ता तो रहेगी अब चुकि उस दीन के वार सुर्य के उस दीन के जो स्वामी बनते हैं वो सुर्य बनते हैं और वो चुकि बहुत गंभीर ग्रह हो जाते हैं होता है न कोई-कोई मोटे आसन काव्यक्ति अगर कोई भी कारेंगी तो जल्दी से करेंगी राशियां जो है वो तिक्ष्न काम करेंगी अगर कहीं यात्रह भी करेंगे तुरंट लौट के आएंगे कोई भी कार्य करेंगे मतलब उसके बाद वो जो है वहाँ पर जाके टिकेंगे नहीं तुरंत रुखके अपना काम करके और वापस आएंगे तो इस्थिर संग्यक का मतलब यह हो जाता है कि काम में थोड़ी सी उतावलापन नहीं बिल्कुल सांथ मतलब एक तरह से कह सकते हैं कि बिल्कुल जल्दवाज प्रवर्ती नहीं जल्दवाजी नहीं और उसके बाद इस दिन का देखे फल विशेस में लिखा गया है गायन अगर रभीवार के दिन कोई काम करना है अगर कोई भी कार्य करना चाहते हैं और उस दिन गायन शंगीत आदी से संबंदित कोई निर्णय लेना हो आप लिजिए उस दिन का वार आपके लिए बहुत सुभ फल दायक होगा और उसका जो फल होगा वो आपके पक्ष में आएगा एक बार फिर से सोमवार सोमवार जो है वो सौम एगर है क्यूकि इसके अधिपती चंद्रमा हो जाते है और वो शैतल लेता के प्रतीक माने जाते है शीतल चंद्रमा जो है शीतल है तो इसलिए इनको सौम विसोहाओ के अंतरगत रखा गया है उसके बाद इनकी जो संग्या है वो चर है चर मतलब अत्यंते तीब्रे और ज्याद रखिए कि चंद्रमा कितनी जल्दी जल्दी अपनी अस्थान में परिवर्तन कर लेता है वो राशियों को कैसे जल्दी जल्दी वेध लेता है वो कलाओं को कैसे जल्दी जल्दी पार कर लेता है तिथियों को कैसे जल्दी जल्दी वो पुन्रवर्ति की तरफ आगरशारित होता है तो कुछ इसी तरह से चंद्रमा का स्वभाव अब चंद्रमा मतलब चंचल कहीं भी स्थिर होना वो जानता नहीं है चंद्रमा जिसकी कुंडली के लगन में चंद्रमा बैठ जाते हैं जातक सभाव का चंचल हो जाता है प्रवर्ति उसकी चंचलता वाली हो जाती है मन सदय चंचल रहता है और सुन्दर होता है तो ये जो है सौम्य प्रवर्ति के होते हैं सौम्वार का है, वो सौम्य प्रवर्ति के होते हैं, और चर प्रकृति के होते हैं, चर संग्यक हैं, साथी साथ, अगर इस दिन कोई भी सुभकारी करना चाहते हैं, कोई भी सुभकारी अगर करना चाहते हैं, जो अच्छा कारे हो, तो किसी भी सुभकारी की शुरुवाता करि मंगलवार मैंने बताया ये क्रूर ग्रह है और क्रूर शंग्यक है इसका सभाव भी जो है वो क्रूर माना जाता है इसका सभाव क्रूर और उग्रता का शंग्यक लेता है ये मतलब इसका सभाव उग्र और क्रूर ग्रह माना जाता है कुंडली में आगे जब हम चर्चा करेंगे तो मंगल के बारे में जब हमारी बात होगी तो वहाँ पर हम यह जानेंगे कि उसका जो सभाव है वो कुरूर है, कुरूर ग्रह माना जाता है और सांथी सांथ उसकी संग्या उग्र है, उग्र मतलब अत्यंद तेजी से जाएगा और निर्ने लेने में उगरता दिखाएगा चाहे आपके पक्ष में वो निर्ने जाए या आपके विपक्ष में जाए आप कई बार अगर मंगलवार के दिन कोई कार्य करेंगे उसमें उगरता रहेगी और जल्दबार प्रवर्ति देता है निर्ने चाहे आपके पक्ष में आ अगर कोई इन्वेस्टिमेंट करना चाहते हैं तो आपके लिए मंगल वार का दिन पोखुत स्रिष्ट साबित होगा मंगल की होरा में अगर कोई भी इस तरह का कारे किया जाए जहां से हमें पैसे दो रुपए लगाने हो और लाब दस रुपए का मिलने वाला हो तो उस वार में अगर ये काम करेंगे अत्यंत लाफकारी सिद्ध होता है उसके बाद बारी आती है बुद्धवार की जो की सौम्यग्रह है बुद्ध सौम्यग्रह बिलकुल अतिशंबेदन सिल्ग्रह माना जाता है बुद्ध और चंद्रमा बुद्ध और चंद्रमा अतिश शम्बेदन सिल्ग्रा हैं, जिनका स्वभाव ऐसा होता है कि किसी भी सुभग्रा के प्रभाव में या पापग्रा के प्रभाव में जल्दी आ जाते हैं, सौम्मिग्रा हैं, मतलब इनके जो नेचर होते हैं, बाई नेचर ये बिल्कुल सीधे होते हैं, सांत, शरल और सीतल, स सांती साथ इनकी संग्या जो है वो संप्रकृति के होती है ना तो ये मतलब बहुत जल्दी उग्र होते हैं और ना जल्दी शांत होते हैं मतलब ये बिल्कुल एक तरह से कव सकते हैं कि बिल्कुल ही मेंटेन करके चलने वाले लोग होते हैं या फिर अगर इस दिन अगर आप बुद्ध चुकि व्यापार का कारण होता है, व्यापार का ग्रथ होता है, उसका द्योतक होता है, तो अगर व्यापार से सम्मंधित कोई भी फैसला लेना चाहते हैं, निश्चीत रूप से लीज़े कोई दिकत नहीं है, आपका रिजल्ड आपके पक्ष में ही आएगा, बा बहुत ही बीठे सोभाव के होते हैं, बहुत ही सांत और मीठे सोभाव के मतलब किसी को भी परिशान नहीं करना, और गुरुबार के दिन अगर हम कोई भी कारे करें, तो विद्या आरम भी अगर किसी की करानी हो, जैसे कोई घर में छोटा जातक हो, या अगर कोई बच्चा है है हमारे यहां और उसके एजुकेशन से समंदित अगर कोई फैसले लेने हो या फिर उसका विद्यारम भिर संस्कार करना हो गुरुबार के दिन करिए उस दिन और अगर ग्राणक छत्रों को देख करके अगर कुछ खास निर्णे लेना हो तो गुरुबार का दिन आपके ये आपको अत्यंति स्रिस्ट लाव मिलेगा उसके बाद बारी आती है सुक्र की सुक्र भी चुकी सौम्य ग्रह होते हैं और इनकी संग्या जो है वो मृदू है दोनों ग्रह जो है दोनों मतलब ग्रह चाहे वो गुरु हो या सुक्र दोनों का सुभाव सौम्य होता है और स संग्या भी इनकी मिर्दुही होती है, स्वभाव के मीठे और सरल होते हैं, वाद विबाद, चुकि सुक्र जो है वो बिवादिग्र है, वाद विबाद कराता है, मतलब अगर किसी भी प्रतियोगिता वगेर में जाना हो, या कहीं ये होता है जो आपको कहीं इंटर्विव अ आप वाद विबादी प्रतियोगिता के लिए आपके स्ट्रेस्ट फल के लिए ये बहुत अच्छा रहेगा, अगर चाहते हैं कि आपको संगोस्टी वगेर में भाग लेना है, वहाँ पर किसी तरह की अंताप्षडी वगेर होने वाली है, या फिर किसी भी तरह का माने जाते हैं और इनकी शंग्या जो है वो तिक्षन होती है, अत्यंत तिब्र, तिब्र मतलब तिक्षन और ये नियमों का पालन बहुत कड़ाई से कराते हैं, याद रखिएगा हमारे विद्याले में दो तरह के गुरु होते हैं, एक ऐसे गुरु जो बच्चों से प्रे बच्चा डरता है, तो कुछ इसी तरह की प्रविर्ती लिए सनी महराज होते हैं और इनकी प्रविर्ती तिक्षन होती है, अनुशाषन प्रिये और अनुशाषन का पालन कड़ाई से कराते हैं, अगर इस दिन आपको चिकित्सा से सम्मंदित कोई कार्य करना हो, जैसे अग अगर करेंगे तो निश्चित रूप से आपको लाग अवश्य प्राप्त होगा, क्योंकि ये कहीं न कहीं ग्रहों के प्रविर्ती के अनुकूल ही फल देने वाले हैं, आप देखिए, रवी सुर्य क्रूर ग्रह होता है, चंद्रमा सौम्य ग्रह होता है, मंगल भी क्रूर सौम्य ग्रह की स्रणी में आता है, बुद्र भी सौम्य ग्रह की स्रणी में ही आते हैं, सुक्र भी सौम्य ग्रह की स्रणी में ही आते हैं, और शनी कुरूर संग्य ग्रह है, मतलब हम अगर ये जान लेते हैं कि कौन सावार हमारे पक्ष में रहने वाला है, हमारा काम आसान ह जाता है यदि हम कहीं याद्रा करने जा रहे हों किसी विशेस निर्नय के लिए हमारे पास कोई इंतजार कर रहा हो हमारा तो अगर इन चक्रों के इस चक्रों को अगर हम देख लेते हैं तो हम किसी भी खास दुर्गती में नहीं फसेंगे हमारी हमारे द्वारा जो भी निर्न करेंगे अपने जीवन में कुछ इसी तरह से आज की कार्यग्रम का अंत करते हैं और कल किसी और अन्य विशय के साथ जो बिल्कुल अलग होगा आपके सामने प्रस्तूत करके और प्रस्तूत होंगे उसे ले करके तब तक के लिए इजाज़त दीजिए नमस्कर